सो गाइस, काफ़ी सारे व्यूअर्स के मन में सवाल होंगे कि इतने दिन से कहाँ पे गायब थे, क्योंकि अमृतसर का जो हमने राइड किया था उसके बाद डायरेक्टली मिल रहे हैं आज। तो इस वीडियो में सारा हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही में कुछ अलग से एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं बाइक के साथ। So hey what's up guys, you are watching R C seventeen vlogs. So guys, scene ऐसा था कि जैसे ही मैं वहाँ से अपना राइड कंप्लीट करके आया अमृतसर का, उसके बाद मैंने कंटिन्यूसली अपनी स्टडीज़ को कैरी ऑन किया एंड कॉलेज जा रहा हूँ मैं रेगुलर, और साथ में इवनिंग में होता है जिम, उसकी वजह से थोड़ा सा दूर था यूट्यूब से। बट अब मैंने अपना शेड्यूल बिल्कुल सेट कर लिया है, सारा ए टू जेड काम अपना हो चुका है, ओके रिपोर्ट। तो अब से मैं सोच रहा हूँ कि आपको हर वीक संडे को इवनिंग में सिक्स ओ क्लॉक एक न्यू वीडियो मैं दूँ। और इसके पीछे का रीज़न ये है डेली वीडियोस ना बनाने का कि डेली मैं टाइम नहीं दे पाता हूँ इतना। तो मैंने सोचा कि पूरे हफ्ते पर जो भी एक्टिविटीज़ मैं करता हूँ, जो भी मेरा लाइफस्टाइल है, वो सारा मैं कैप्चर करूँ कैमरा के थ्रू, और उसके बाद ओवरऑल उसको करके कंबाइन सारे मिक्स मसाले को संडे को कर देंगे अपलोड, जिससे आपको पता चल पाएगा कि पूरे वीक में अपन क्या कर रहे हैं। और इसके साथ ही अगर कुछ स्पेशल अगर कुछ होगा या कोई स्पेशल वीडियोस होंगे तो वो उसके बीच में आते रहेंगे। बट जो संडे वाला वीडियो है शाम छः बजे, वो हमने कर दिया है फिक्स, यानी हर संडे आपको शाम के छः बजे नया वीडियो देखने को मिलेगा। तो चलिए आज के सेशन को करते हैं कंटिन्यू और चलते हैं बाइक की तरफ। सो गाइज रेडी हो जाइए, अभी आपके सामने होने वाला है एक magic. Ready, one two and three, तो बूम, ये लीजिए सीट हमने रिमूव कर दिया है। तो गाइज सीट रिमूव करने का डिसीजन मैंने इसलिए लिया क्योंकि अक्सर जब मैं राइड करता हूँ या कहीं पे जाता हूँ तो लगभग मैं अकेला ही होता हूँ, और अकेले में बाइक चलाने का जो मज़ा होता है वो पिलियन के साथ नहीं आता, इसलिए मैंने सीट को रिमूव ही कर दिया ताकि पिलियन वाला झंझट ही ख़त्म हो। और सीट रिमूव करने के बाद तो आपको पता ही है कि मेरे अलावा और कोई बाइक पे बैठेगा नहीं, तो इसलिए मैंने सीट को रिमूव किया। एंड सेकेंडली अब जाएंगे गंगानगर, क्योंकि बाइक ली थी अपने लास्ट नवंबर में टू थाउजेंड एटीन में, और अभी कितने मंथ हो गए गिनते हैं, लगभग ग्यारह महीने हो चुके हैं बाइक ली को, और अभी तक हमने उसके ऊपर लेमिनेशन या किसी तरह का कोई भी रैप नहीं करवाया है। क्योंकि गाइस मेरी हैबिट है कि जो ओरिजिनलिटी होती है प्रोडक्ट की वो हम तभी फील कर सकते हैं जब उसके ऊपर कोई प्रोटेक्टिव केस या प्रोटेक्टिव उसके ऊपर लेमिनेशन वगैरह ना हो। तो अब तक जितने भी हमने राइड्स की, जितना भी हमने एक्सप्लोर किया इस बाइक को, तो बगैर किसी सेफ्टी के यानी बगैर किसी फिल्म या किसी लेमिनेशन के हमने एक्सप्लोर किया, तो अब तक काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। काफ़ी सारे स्क्रैचेस भी आए कुछ। एंड तो अब फाइनली टाइम आ चुका है कि मैंने सोचा कि अब इसे रैप करवा लिया जाए, यानी उसके ऊपर मैट हम लेमिनेशन करवाएंगे ताकि इन फ्यूचर और कोई हैवी उसके ऊपर स्क्रैचेस ना आए, क्योंकि ओरिजिनलिटी जो थी मेन प्रोडक्ट की वो हम दस से ग्यारह महीने उसका आनंद उठा चुके हैं। तो आपने देखा होगा अक्सर लोग क्या करते हैं, बाइक को शोरूम से निकलते ही निकलने तो देंगे नहीं, उससे पहले उसके ऊपर करवा देंगे रैपिंग। तो रैपिंग का एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये रहता है कि जब रैपिंग करवाते हैं हम बाइक पे तो चाहे कितना ही एक्सपर्ट क्यों ना हो बंदा रैपिंग करने वाला, बट जो ब्लेड के मार्क्स होते हैं, जब ब्लेड से कटिंग की जाती है ना उस फिल्म की, तो निशान छूट जाते हैं बाइक के ऊपर। तो मैंने फर्स्ट टाइम करवाया है ग्यारह महीने बाद इस पर रैपिंग, वो भी इसलिए क्योंकि अब इस पर कुछ स्क्रैचेस आ गए, वो दिखने लगे हैं। तो अब इसके ऊपर अपने Mat Wrappping करवा देंगे तो वो स्क्रैचेस हाइड हो जाएंगे, बिल्कुल दिखेंगे नहीं। एंड गाड़ी का कलर अपना मैट है तो मैट उस पर काफ़ी अच्छा लगेगा। ग्लोसी ग्लोसी नहीं करवाऊंगा मैं, क्योंकि ग्लोसी से क्या है चमकने लगेगी, शाइनिंग आएगी उसके ऊपर। तो मैट करवाएंगे तो पता भी नहीं चलेगा कि गाड़ी लेमिनेट हुई है। और साथ ही में जो हल्के फुल्के स्क्रैचेस हैं टैंक के ऊपर, साइड में जो बॉक्सेस हैं उनके टूल बॉक्स के ऊपर या मड गार्ड्स के ऊपर जो स्क्रैचेस हैं वो छुप जाएंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं गंगानगर की तरफ। और मुझे जाने में लगेगा एक से डेढ़ घंटा, क्योंकि अभी मुझे रेडी भी होना है, उसके बाद जाऊंगा। और गंगानगर जाते ही ऐसा तो है नहीं कि हम रैपिंग करवाएंगे, पहले कॉलेज की क्लास अटेंड करना ज़रूरी है, पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है। तो सारे लेक्चर्स अटेंड करने के बाद उसके बाद जो हम काम करेंगे वो डायरेक्ट बाइक के ऊपर रैपिंग करवाएंगे। तो चलिए डायरेक्टली आपको मिलते हैं रैपिंग शॉप के ऊपर। बूम।
ਹੋ ਚੋਟੀ ਦੇ ਸ਼ਕੀਨ ਡੇਂਜਰ ਨੇ ਸੀਨਾ, ਕੱਢ ਨਾ ਤੂੰ ਅੱਖਾਂ ਕੋਲੇ ਮੈਗਨਮ ਰੱਖਾਂ। ਗੱਡੀ ਮੇਰੀ ਕਾਲੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐ ਸੰਤਾਲੀ, ਯਾਰ ਚਾਰ ਪੰਜ ਖਾਸ ਵੈਰੀ ਮੇਰੇ ਲੱਖਾਂ।
The next day.
So guys अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े छः एंड हम जा रहे हैं मार्केट, क्योंकि मॉम डैड काफ़ी दिन से जयपुर गए हुए थे एंड अभी वो आ चुके हैं, तो उनको वहाँ से पिक करने जा रहा हूँ मैं। तो अभी अभी कॉल आया था मेरे को कि पहुँच चुके हैं पदमपुर, आजा जल्दी से हमें पिक करके ले जा। तो जा रहे हैं अब उनको पिक करके फिर आएंगे घर पे और उसके बाद कंटिन्यू करते हैं आज का दिन।
सो फाइनली आज है संडे और आज मैंने प्लान किया था बाइक राइड का, बट सुबह से काफ़ी बारिश हो रही है। पीछे आप देख सकते हैं रोड में पानी भरा पड़ा है। तो रात को भी एक दो बार बारिश आई थी एंड सुबह से कंटिन्यूसली बारिश चल रही थी और अब जाके रुकी है। एंड अभी टाइम हो रहा है लगभग चार बज रहे हैं, लेकिन आपको पता है मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि छः बजे वीडियो आएगा, तो दो घंटे का टाइम रहा है और इसके अंदर एडिटिंग वगैरह सारा कुछ करना है, एडिटिंग करके फिर वीडियो को अपलोड करना है। तो इस वाले वीडियो में इतना कुछ तो था नहीं, लेकिन छोटा सा बिल्कुल शॉर्ट वीडियो रखा हमने। लेकिन जो नेक्स्ट वाला वीडियो आप देखेंगे वो मंडे से लेके सैटरडे तक का पूरे हफ्ते पर जो भी मैं राइड्स करता हूँ या जहाँ भी जाता हूँ तो वो सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट वाले वीडियो में। एंड इन बिटवीन में जितने भी अपडेट्स वगैरह होती है, लाइक मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या कुछ कर रहा हूँ, वो सारी मैं इंस्टा के ऊपर अपडेट करता रहता हूँ। तो इंस्टा का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर एंड यहाँ पे नीचे मेंशन भी है, तो आप यूज़र आईडी के ऊपर जाके वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook page पे, वहाँ पे भी मैं स्टोरीज वगैरह डालता रहता हूँ। गाइस मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अलविदा लेते हुए जय हिंद जय भारत।